वैसे तो टाइटल से पता चल ही गया होगा कि न्यूली मॉम्स के लिए ये मेकअप लुक, ये glam makeup लुक आप सिर्फ अचीव कर सकते हो, वो भी दस minute में। तो अगर आप न्यू न्यू मॉमी बने हो और टाइम नहीं मिलता है कहीं जाने जाते टाइम मेकअप करने का, तो ये मेकअप लुक आप डेफिनेटली सीखिए, क्योंकि ये आगे आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। दस minute में आप ये मेकअप लुक अचीव कर सकते हो और मैक्सिमम दस minute में हेयर स्टाइल कर सकते हो। तो टोटल ट्वेंटी मिनट्स में आपका पूरा का पूरा मेकअप जो है वो हो जाएगा। तो कैसे मेकअप करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर अपने फेस को अच्छे से प्रेप कर लिया। उसके बाद मैंने दस minute रुक के अपने फेस पे प्राइमर लगाया है। तो आप नहा के भी अपनी स्किन को बहुत अच्छे से प्रेप कर सकते हो। उसके बाद कोई भी आप स्ट्रॉबिंग क्रीम या इल्यूमिनेटिंग क्रीम लगा सकते हैं। यहाँ पर आप कोई भी ले सकते हैं, SUGAR की भी ले सकते हैं, या अगर डे टाइम में जा रहे हैं तो आप सनस्क्रीन अप्लाई कर सकते हैं। SUGAR का इल्यूमिनेटिंग सनस्क्रीन सनस्क्रीन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब फाउंडेशन लगाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है, तो ये Swiss Beauty का पेन कंसीलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, फुल कवरेज देता है। तो इसमें मैंने सिर्फ अपना शेड लिया है, बिल्कुल अपनी स्किन से मैचिंग वाला, लाइटर शेड नहीं लिया है। तो इससे क्या होता है, एक तो ये फाउंडेशन का काम करता है, जितनी भी आपकी इनपरफेक्शन है उसे भी कवर कर देता है, क्योंकि ये फुल कवरेज है तो काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स मिलते हैं। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिल मतलब मिलता है, तो इतना भी अगर आप कर लोगे तो वो भी आपके लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं होता है। तो आप अपने बच्चे को रेडी करके उसके बाद खुद भी रेडी हो सकते हैं। जस्ट मैंने, आप चाहें तो ब्यूटी ब्लेंडर ले सकते हैं। Sorry for the dirty brush, क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिलता है यार ब्रश क्लीन करने का, तो I hope understand करोगे। उसके बाद आप चाहो तो कॉम्पैक्ट से जो है वो सेट कर सकते हो, लेकिन मुझे इतनी ज़रूरत लगी नहीं क्योंकि मेरी स्किन अभी विंटर्स है तो ड्राई हो रही है। मैंने यहाँ पर टिंट लिया है, आप कोई भी टिंट ले सकते हैं, कोई भी अच्छा सा टिंट। मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ एक के लिंक डाल दूँगी। आ, मैंने यहाँ पर डॉटर अर्थ का लिया है, आप चाहे तो माई ग्लैम का भी ले सकते हैं। तो ये वाटर बेस्ड है, ईजिली ब्लेंड हो जाते हैं और एकदम नेचुरल फिनिश देते हैं। तो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और काफ़ी ज़्यादा मैंने इसमें ब्लश लगा दिया, क्योंकि ब्लश से एक नेचुरल इफेक्ट आता है। और उसके बाद मैंने SUGAR का कॉन्टोर पैलेट लिया है, उसमें से मैंने ब्लश वाला शेड अपनी फिंगर की मदद से ही अप्लाई कर लिया है। जस्ट हल्का हल्का ब्लेंड किया है, क्योंकि ब्रश लेने का इतना टाइम नहीं है और ब्लश ब्रश मुझे मिल भी नहीं रहा था। तो ये मेकअप लुक जितना जल्दी हो सकता है ना उतना उतना जल्दी किया। फिंगर से बहुत अच्छे से ब्लेंड कर दिया। अगर आप बड़े बड़े सेलिब्रिटी मेकअप आर्टिस्ट को देखोगे तो वो फिंगर से ज़्यादा अच्छे से काम करते हैं, क्योंकि फिंगर में एक वार्मथ होती है और ब्लेंडिंग काफ़ी ईजी हो जाती है। अगर ईजी मेकअप लुक कर रहे हैं तो फिंगर्स के साथ आप आराम से कर सकते हो। सेम हाईलाइटर ब्रश लिया है और उसे भी मैंने रिंग फिंगर पर लेके अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ब्लेंडिंग आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से आप करें तो आपका लुक बहुत खूबसूरत आएगा। उसके बाद मैंने, मेरी आईब्रोज़ में इतनी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती नहीं है वैसे आईब्रोज़ फिल करने की, लेकिन मैंने हल्का हल्का गैप फिल कर लिया है। आप SUGAR की आईब्रो पेंसिल भी ले सकते हैं, उससे आँख वगैरह काफ़ी अच्छे से हो जाते हैं। जस्ट मैंने ब्लेंड किया है और मेरी आईब्रोज़ ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा फुलर है। उसके बाद मैंने काजल लिया है, काजल से मैंने अपने वाटर लाइन को काफ़ी थिक काजल लगाया है और इससे मैंने जो है हल्का हल्का ब्लेंड कर लिया। अपर वाटर लाइन पे भी मैंने इसे जो है अप्लाई कर लिया। इससे आईब्रोज़ काफ़ी फुलर लगती हैं और आई लैशेज़ भी काफ़ी खूबसूरत लगती हैं।
तो जस्ट आप ऐसे भी कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा इफेक्ट आता है। उसके बाद यहाँ पर ना जल्दी जल्दी में हम मेकअप कर रहे हैं, जल्दी जल्दी में हम सारा काम कर रहे हैं, तो थोड़ा बहुत मिस्टेक्स हो जाती है। तो मैंने पहले आईलाइनर लगाया है यहाँ पर, जो कि मैं मेरा स्टेप जो है वो है ही। तो हमने यहाँ पर शुगर का पेन आईलाइनर लिया है, उसे मैं अप्लाई कर रही हूँ। और मैं बहुत ज़्यादा ऐसे मोटी लाइन नहीं लगा रही हूँ, ना ही मैं ड्रामेटिक मेकअप कर रही हूँ, क्योंकि आ, मेरे पास इतना टाइम नहीं है और इतना ज़्यादा मैं मेरे मतलब बर्थडे पार्टी में जा रही हूँ यार बच्चे की, तो मैं ऑब्वियसली इतना ड्रामा क्रिएट नहीं करूँगी, ना ही मैं विंग बना रही हूँ, मैं जस्ट नॉर्मल अपना आईलाइनर लगा रही हूँ। तो ओकेजन के अकॉर्डिंग भी आप जो है थोड़ा सा अपने मेकअप को मोल्ड कीजिए। हमेशा वो आ, क्या कहते हैं बोल्ड विंग आईलाइनर वगैरह अच्छा नहीं लगता, वो शादियाँ या कुछ ऐसा बहुत ही क्लोज़ की शादी होती है ना तो तभी लगाए। अब यहाँ पर मैंने मस्कारा अप्लाई किया है। यहाँ पर मैंने गलती की है, मैंने मस्कारा पहले अप्लाई कर दिया है। आ, मुझे अभी लिक्विड आई शेडो अप्लाई करना था, उसे मैं एक्चुअली आजकल डबल आईलाइनर का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है, तो मुझे वो करना था, लेकिन मैंने मस्कारा पहले लगा दिया, क्योंकि जैसे बोलते हैं ना बच्चा छोटा होता है उधर धीरे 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 चल रही होती है, तो आपको ये होता है जितना जल्दी हो सकता है आप उतना जल्दी करो। और जब मैं मेकअप कर रही थी तो मैंने कैमरा जस्ट अपने आगे रख लिया, मैंने स्टेप वही फॉलो किए हैं, मैंने ऐसे कोई भी स्पीड अप नहीं किए, कुछ भी नहीं किया, कुछ भी बहुत रेयर मैंने एक कट मारा है इसमें जहाँ पे बहुत ज़्यादा मैस था, नहीं तो अदरवाइज़ आप खुद देख सकते हो दस मिनट में मैंने मेकअप किया है। जस्ट मैंने उसी वेंट से, मैंने कोई ब्रश भी नहीं लिया है, सेम वेंट से मैंने सिर्फ इसके ऊपर जो है लाइन क्रिएट की है और काफ़ी अच्छे से हो गई, काफ़ी स्मूथ बटरी सॉफ्ट था, इजी था इसके साथ काम करना और काफ़ी अच्छा इफेक्ट भी आया है। जस्ट ये गलती रही कि मस्कारा मुझे बाद में लगाना चाहिए था, या अगर आपने मस्कारा अप्लाई कर भी लिया तो दोबारा से री अप्लाई अपर साइड पे कीजिए, क्योंकि सिल्वर शेड जो है वो नज़र आता है। आ, अगर आप चाहो तो आई लैशेज़ लगा सकते हो, लेकिन मैंने नहीं लगाई है क्योंकि यार इतना ड्रामा नहीं चाहिए यार, बच्चे की बर्थडे पार्टी है, खुद की थोड़ी ना है। तो ये चीज़ मैंने <laughs> ध्यान में रखी है। और यहाँ पर मैंने अभी दोनों साइड पे बराबर किया है और ये सूखने में सिर्फ एक या दो मिनट लेता है। और ये आप देखो कितना अच्छा इफेक्ट आया मेरा, मेरा खुद का मुंह देखो कैसे मैं वाव बोल रही हूँ, क्योंकि मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद मैंने यहाँ पर मनीष मल्होत्रा की ओल्ड रोज़ लिपस्टिक ली है, मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है। विंटर्स में मेरे लिप्स जो है बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, चैप्ड हो जाते हैं, तो इससे काफ़ी अच्छा स्मूथ रहता है। और इसके ऊपर आप चाहो तो टॉप अप कर सकते हो मेबलिन की, मेबलिन की हाँ सुपर इंक लिपस्टिक या कोई भी लिपस्टिक, तो उसकी सारी लिपस्टिक लॉन्ग लास्टिंग है। उसके बाद यहाँ पे अगारो का हेयर कलर लिया है, ये इसका रिव्यू बहुत जल्दी आपको मिल जाएगा। इसमें मैंने दस मिनट में हमने कर्ल्स किए हैं, आप देख सकते हैं। उसमें मैंने प्रॉपर आपको डिटेल में बताया किस तरीके से आपको करना है, तो वो वीडियो चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलना मेरे चैनल पे, या तो इससे पहले आएगा, वैसे तो इसके बाद ही आएगा।
तो चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट है और आपको काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। रिजल्ट आपको दिख ही रहे होंगे, सिर्फ दस minute में किया है मैंने। स्पीड अप यहाँ पर इसलिए किया है ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाए प्रोडक्ट के बारे में और प्रॉपर डिटेल वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी, तो वो भी चेकआउट कर लेना। तो यहाँ पर हमारे कर्ल्स जो है वो हो गए हैं दस minute के अंदर अंदर और यहाँ पर हेयर स्टाइल भी बन गया है। एकदम नूडल कर्ल्स मिले हैं मुझे और बहुत ही छोटे छोटे सेक्शन लेकर मैंने किए हैं। दस minute में हाँ हो जाता है, बहुत ही आसानी से हो जाता है। और मैंने बिल्कुल हेड से नहीं लिए हैं क्योंकि मुझे ऐसे बिल्कुल बहुत ज़्यादा क्लोज़ जो है वो नहीं चाहिए थे कर्ल्स, मुझे अपर जो है वो स्ट्रेट ही चाहिए था। तो यहाँ पर मैंने अपने बालों को खोला है, आप देख सकते हैं कर्ल्स को। कोई हीटिंग स्प्रे मैंने इस्तेमाल नहीं किया है लॉन्ग लास्टिंग के लिए, क्योंकि मुझे सिर्फ दो से ढाई घंटे के लिए ही जाना था। तो यहाँ पर मैंने बनाया है पफ, पफ बनाकर ये हेयर स्टाइल, ये मेरा स्टैंडर्ड हेयर स्टाइल है जो मैं हर किसी शादी में इंडियन वेयर वेस्टर्न वेयर पर कैरी करती हूँ। तो यहाँ पर आप चाहें तो एक साइड इसे रख के हेयर एसेसरी लगा सकते हैं दूसरी साइड पे, और अगर आप वेस्टर्न वेयर के साथ पहन रहे हैं तो भी ये काफ़ी ज़्यादा क्लासी लुक देता है। तो ये रहा मेरा आज का हेयर स्टाइल। और यहाँ पर ज्वेलरी पहनकर टॉप जो है वो वो भी मैं आपको अमेज़ोन से लिंक डाल दूँगी, तो लिंक आपको मिल जाएंगे। काफ़ी अमेजिंग सेल चल रही है तो चेकआउट कीजिएगा। काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग डील्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सेल्स तो अमेज़ोन पे चलती रहती है और काफ़ी अपने फेवरेट प्रोडक्ट्स आप बाय कर सकते हैं। ये ये प्रोडक्ट्स भी बाय करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। कैसा लगा मेकअप लुक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो like comment and share. Wait करूँगी आपके कॉम्प्लीमेंट्स का, या अगर क्रिटिसाइज़ भी करोगे तो भी कोई ऐसी बुराई वाली बात नहीं है, तो आप कर सकते हैं। तो क्योंकि सबका अपना अपना टेस्ट होता है। अगर आपको ये मेकअप लुक नहीं भी पसंद आता तो भी मुझे कमेंट्स में बताना मैं कहाँ पर क्या इम्प्रूव कर सकती हूँ। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।